गुना जिले के होमगार्ड एसडीआरएफ सैनिक अरुण रघुवंशी जो मैक्स हॉस्पिटल दिल्ली में उपचार थे, उनका आज सुबह दुखद निधन हो गया है। दशहरा मैदान में शनिवार से श्री लक्ष्मी नारायण यज्ञ के साथ श्री राम कथा का शुभारंभ हुआ। कथा के प्रथम दिवस अंतर्राष्ट्रीय कथावाचक पुंडरीक गोस्वामी महाराज ने प्रभु श्री राम के जन्मोत्सव से लेकर उनकी शिक्षा, दीक्षा और बाल लीलाओं को सुनाया। महाराज ने कथा का समापन करते हुए श्रोताओं को भगवान श्री राम के वंशजों की भी सात कथा सुनाई। महाराज ने प्रभु श्री राम की महिमा और उनके चरित्र का वर्णन करते हुए कहा कि राम तो भारत की आत्मा है, देश का भविष्य है और वर्तमान दोनों राम हैं। इधर पहले दिन ही कथा का समापन करने बड़ी संख्या में श्रोतागण पहुंचे। कथा पंडाल खचाखच भरा रहा।
एक चीज बताओ, ढोल, ये बेचारे हमारे बच्चा अभी कीर्तन में ढोल बजा रहे हैं। जब कोई ढोल बजाता है।
स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 के अंतर्गत जमीनी तैयारियों के भौतिक सत्यापन एवं निरीक्षण के संबंध में ग्वालियर संभाग आयुक्त महोदय द्वारा दीपक पांडे संयुक्त संचालक शिक्षा विभाग ग्वालियर संभाग को नगर पालिका गुना के अंतर्गत सर्वेक्षण की तैयारियों का जायजा लेने के लिए भेजा गया। दीपक पांडे जी द्वारा सार्वजनिक शौचालय, सार्वजनिक क्षेत्रों, MRFF, STP window, composting waste to wonder park आदि का निरीक्षण किया गया तथा सर्वेक्षण की तैयारियों के संबंध में आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। मौके पर दीपक पांडे जी के साथ बीबी गुप्ता प्रभारी, नितिन चंदेल उपयंत्री, शकील खान, अमित आर्य एवं एचएमएस टीम के सदस्य उपस्थित रहे। नगरपालिका अध्यक्ष सविता अरविंद गुप्ता एवं मुख्य नगरपालिका अधिकारी के निर्देशन में निकाय स्वच्छता के क्षेत्र में बेहतर कार्य कर रहे हैं।
राम सेतु का पुनर्निर्माण हो, इसके लिए 12 ज्योतिर्लिंग और चार धाम की यात्रा पर निकले साइकिल यात्रा से जनक सिंह चौहान। गुना राम सेतु पुनर्निर्माण हो, इसके लिए जनक सिंह चौहान द्वारा साइकिल यात्रा से 12 ज्योतिर्लिंग चार धाम की यात्रा कर रहे हैं। साइकिल यात्रा जनक सिंह चौहान द्वारा गुजरात के द्वारका से नागेश्वर से होते हुए सोमनाथ से हुए बड़ोदरा सूरत से होते हुए ओमकारेश्वर उज्जैन महाकाल से होते हुए आज गुना पहुंचे, जिनका सभी लोगों ने माला पहनाकर स्वागत सम्मान किया। जनक सिंह चौहान द्वारा अभी तक गुना पहुंचने तक 1700 किलोमीटर की साइकिल से यात्रा कर चुके हैं।
का?
मेरा नाम जनक सिंह चौहान है।
तो आप कहाँ से कहाँ तक निकले हैं?
मैं बारह ज्योतिर्लिंग और चार धाम की साइकिल से यात्रा पर निकला हूँ।
तो अभी तक कहाँ कहाँ तक आप पहुँचे?
मेरी यात्रा की शुरुआत गुजरात में द्वारका से नागेश्वर से होते हुए, वहाँ से सोमनाथ से होते हुए, फिर बड़ौदा, सूरत होते हुए ओमकारेश्वर, फिर उज्जैन महाकाल से अब मैं जा रहा हूँ केदारनाथ की तरफ। तो अभी मैं गुना में आया हूँ।
तो कितना आपने कितना किलोमीटर कर लिया अभी तक का?
मैंने 1700 किलोमीटर प्लस ट्रैवल कर लिया है।
तो आप कहाँ कहाँ रुकते हो, रात कहाँ गुजारते हो?
कभी मैं लोगों के घर में, कभी मंदिर, कभी आश्रमों में और कभी होटल में भी रुक जाता हूँ।
तो आपके खाने की व्यवस्था कहाँ से कैसे?
खाने की व्यवस्था देखो, मेरा मकसद ये है कि राम सेतु का पुनर्निर्माण हो, ऐसा समाज में पॉजिटिव संदेश है तो लोग लोग ही मेरे खाने का बंदोबस्त करवा लेते हैं।
आपका मेन उद्देश्य?
मेरा मेन उद्देश्य ये है कि राम सेतु का पुनर्निर्माण हो, जो 1480 में एक चक्रवात के कारण पानी में धंस गया था, उसके पुनर्निर्माण की बात पूरे देश से आवाज़ उठे, इसीलिए मैं यात्रा कर रहा हूँ।
छह दिवसीय धार्मिक आयोजन के लिए नगरपालिका ने बनाई विशाल पार्किंग व्यवस्था। नगरपालिका परिषद द्वारा शहर में चल रहे विशाल धार्मिक आयोजन के लिए विभिन्न जिम्मेदारियाँ निभाई जा रही है। पाँच तारीख से प्रारंभ हुए धार्मिक आयोजन में देश के विभिन्न भागों से अनेक धर्मावलंबियों के आने की संभावना को देखते हुए जिला प्रशासन द्वारा नगरपालिका को विभिन्न जिम्मेदारियों के साथ पार्किंग व्यवस्था बनाए जाने की ज़िम्मेदारी दी गई। नगरपालिका द्वारा गोपालपुरा तालाब के पास स्थित चांदबाड़ी मैदान में विशाल पार्किंग का निर्माण किया जा रहा है। नगरपालिका अध्यक्ष सविता अरविंद गुप्ता, मुख्य नगरपालिका अधिकारी विनोद कुमार शुक्ला ने बताया, ये क्षेत्र पूर्णतः जंगल एवं अविकसित है। यहाँ पुलिस फायरिंग रेंज है, जहाँ पहुँचने के लिए कोई व्यवस्थित मार्ग नहीं है। नगरपालिका द्वारा तीन तरफ़ से व्यवस्थित अस्थायी सड़क मार्ग बनाया गया है, जिसमें एक अशोकनगर की ओर से फ्रेंड्स कॉलोनी होते हुए सैनिक विहार पुलिया से चंदगाड़ी पहुँचने के लिए सड़क का निर्माण किया गया है। इसके अलावा दशहरा मैदान से सीधे चांदबाड़ी पहुँचने के लिए 30 फीट चौड़ा एवं लगभग डेढ़ किलोमीटर लंबा अस्थायी रोड का निर्माण किया गया है। इन मार्गों का विगत दो दिन से समतलीकरण किया जाकर मोरम एवं चूरी बिछाई जा रही है। पार्किंग क्षेत्र चांदबाड़ी में सभी और विद्युत प्रकाश व्यवस्था करने की ज़िम्मेदारी भी नगरपालिका को सौंपी गई है, जिसमें अस्थायी पोल लगाकर विद्युत प्रकाश व्यवस्था की जा रही है। सुरक्षा के लिए तैनात सुरक्षा कर्मियों के लिए पार्किंग क्षेत्र में जगह जगह पंडाल भी बनाए जा रहे हैं। इसके अतिरिक्त बीज निगम में तथा कृषि उपज मंडी में भी पार्किंग व्यवस्था बनाई गई है। सत्तर लीटर अवैध शराब का परिवहन करते पाए जाने पर मोटरसाइकिल शासन हित में राजसात करने के आदेश जारी। कलेक्टर फ्रैंक नोबल ए द्वारा अवैध शराब के परिवहन में पकड़ी गई मोटरसाइकिल को राजसात करने का आदेश जारी किया है। पुलिस अधीक्षक राकेश कुमार सागर के प्रतिवेदन के आधार पर दिनांक 19 मार्च 2022 को पुलिस थाना कुंभराज द्वारा कार्यवाही करते हुए आरोपीगढ़ बहादुर सिंह पुत्र बालमुकुंद मीना, अशोक पुत्र कैलाश जोगी एवं रामजीवन पुत्र हरि सिंह मीना निवासीगढ़ ग्राम तुलसीखेड़ा थाना कुंभराज को अपनी मोटरसाइकिल बिना नंबर द्वारा अवैध रूप से हाथ भट्टी की कच्ची शराब दो कैनों में कुल सत्तर लीटर शराब को परिवहन करते पाए जाने पर उक्त शराब एवं वाहन मोटरसाइकिल जब्त कर आरोपियों के विरुद्ध मध्य प्रदेश आबकारी अधिनियम उन्नीस सौ पंद्रह की धारा चौंतीस दो के तहत अंतर्गत थाना कुंभराज में अपराध दर्ज किया गया। प्रकरण में जब्त वाहन मोटरसाइकिल के वैध वाहन स्वामी भूरी बाई पत्नी रामजीवन मीना निवासी ग्राम तुलसी खेड़ी तहसील कुंभराज जिला गुना को कारण बताओ सूचना पत्र जारी किया गया। नगर पालिका परिषद गुना के अध्यक्ष सविता अरविंद गुप्ता, पूर्व पार्षद अरविंद गुप्ता, उपाध्याय धर्म सोनी, धर्म वार्ड पार्षद तरुण मालवीय, प्रदेश मंत्री सुनील मालवीय द्वारा आज वार्ड क्रमांक तेईस बुजरिया तालाब मंदिर के पास पार्क की बाउंड्री वॉल निर्माण कार्य का भूमि पूजन किया गया। 20 लाख की लागत से बनने वाले इस पार्क में बाउंड्री वॉल का निर्माण कर पेवर्स एवं कुर्सियाँ लगाई जाएँगी। पूर्व से लगे पेड़ पौधों को सुरक्षित कर उचित तरीके से सहेजा जाएगा। नगर पालिका अध्यक्ष सविता अरविंद गुप्ता ने बताया कि शहर में हर वार्ड में पार्कों को विकसित कराया जाएगा। उन्होंने पार्क विकसित करने में स्थानीय लोगों से सहयोग की अपेक्षा की है। भूमि पूजन के दौरान स्थानीय बच्चे एवं नागरिक भूमि पूजन के कार्य से बड़े ही खुश नजर आए। उनका कहना था कि हम अभी भी यहाँ खेलते हैं, लेकिन गंदगी रहती है, कचरा पड़ा रहता है। पार्क बनने से हम सुरक्षित हो जाएँगे। उन्होंने नगरपालिका अध्यक्ष से पार्क में ओपन जिम, झूले आदि लगाने का अनुरोध किया, जिसे नगरपालिका अध्यक्ष ने सहर्ष स्वीकृति देते हुए पार्क निर्माण होने के पश्चात ओपन जिम लगाने का आश्वासन दिया। ओपन जिम की मांग करने वाले बच्चों में संजू रघुवंशी आदि कई बच्चे शामिल रहे। भूमि पूजन के दौरान पार्षद कृष्णा मौर्य, शिवनारायण कुशवाहा, विधायक शिवपाल सिंह आदि कई लोग उपस्थित हुए। मधुसूदनगढ़ नगर परिषद के सफाई कर्मचारी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए, जिसके कारण मकसूदनगढ़ नगर में साफ सफाई नहीं हो पा रही है। आलम यह है कि मकसूदनगढ़ में जगह जगह कचरा पड़ा हुआ है, जो वीडियो में साफ दिखाई दे रहा है। अगर जल्द ही सफाई कर्मचारियों की मांगे नहीं मानी गई तो आने वाले दिनों में नगरवासियों को गंदगी के कारण और भी ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आज श्रीमाल परिवार राघोगढ़ एवं इंदौर द्वारा प्रदत्त एवं रोटरी क्लब राघोगढ़ एवं साहू समाज मंदिर राघोगढ़ द्वारा संचालित आमजन के लिए सेवार्थ शीतल पेयजल हेतु राघोगढ़ नगर के मुख्य बाजार में दो स्थानों साहू समाज मंदिर एवं श्वेतांबर जैन मंदिर पर श्री माल जी तख्त वालों की दुकान के पास वाटर कूलरों का शुभारंभ पूर्व कैबिनेट मंत्री एवं राघोगढ़ विधायक माननीय जयवर्धन सिंह जी ने किया। कार्यक्रम के शुभारंभ में राघोगढ़ साहू समाज के अध्यक्ष मुनेश साहू, तहसील अध्यक्ष महेश साहू एवं साहू समाज के जिला अध्यक्ष एवं नगर पालिका अध्यक्ष विजय कुमार साहू, अनुमेश किरण सेवा पूर्व नगरपालिका अध्यक्ष दय Shri Narendra Lahoti, Purushottam Sharma, Shri V K Agarwal, contractor Anil Nayak contractor ने एवं साहू समाज की कार्यकारिणी पदाधिकारी अंचल साहू, सत्यव्रत साहू, कोमल साहू विधायक ने अपने संबोधन में कहा कि परिवार इंदौर एवं राघोगढ़ द्वारा समाज सेवा के क्षेत्र में अतुलनीय सहयोग निरंतर किया जा रहा है। इसके पूर्व में अनुमेश किरण सेवा न्यास के पवन श्रीमाल जी द्वारा राघोगढ़ में फिजियोथेरेपी सेंटर की स्थापना कराई गई। विधायक श्री जयवर्धन सिंह ने रोटरी क्लब राघोगढ़ एवं साहू समाज राघोगढ़ की सराहना करते हुए कहा कि आमजन के प्रति सेवा में निरंतर इन संस्थाओं को अपनी जिम्मेदारी भूमिका का निर्वहन करते रहना चाहिए। इस अवसर पर रोटरी क्लब राघोगढ़ के सदस्य आलोक रावत, प्रकाश यादव, प्रकाश साहू, भोपाल सैनी कार्यक्रम का संचालन पंकज दीक्षित ने किया एवं अंत में कार्यक्रम में पधारे हुए मुख्य अतिथि एवं सभी पधारे हुए अतिथियों के प्रति आभार मुकेश गोलू जी ने व्यक्त किया।